नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rajasthan Scholarship में। मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति योजना 2021-22 के फॉर्म दोस्तों अभी भरे जा रहे हैं, लेकिन इसमें फॉर्म भरते टाइम काफ़ी स्टूडेंट हैं जो है जो कॉमन गलतियां कर देते हैं डॉक्यूमेंट अपलोड करते समय, जिससे क्या है कि उनका बाद में फॉर्म है जो डिपार्टमेंट की तरफ से वो रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो जिन स्टूडेंट ने CM Higher Scholarship के लिए अपना फॉर्म अप्लाई कर दिया है या अभी फॉर्म भरने वाले हैं, वे सभी स्टूडेंट हैं जो इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखें। इस वीडियो में दोस्तों आपको बताने वाला हूं कि फॉर्म भरते समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको है जो किस तरह से अपलोड करना है और कैसे करना है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, लास्ट तक कंप्लीट देखें। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम जो डिपार्टमेंट की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ था उस नोटिस को देख लेते हैं, उसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट को किस प्रकार से अपलोड करने के लिए बोला गया है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो ये परिपत्र है, इसको थोड़ा सा यहाँ पर फटाफट से पढ़ दे, पढ़ के बता देता हूँ। बजट घोषणा वर्ष 2021-22 के बिंदु संख्या 249 की क्रियान्विति हेतु इस विभाग द्वारा संचालित देवनारायण छात्रा स्कूटी वितरण एवं प्रोत्साहन राशि योजना, साथ ही कालीबाई भील मेधावी छात्रा स्कूटी योजना, विधवा परित्यक्ता मुख्यमंत्री बीएड संबल योजना एवं मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति योजनाओं में कार्य प्रक्रिया के अधीन स्वीकृतियों एवं भुगतान प्रक्रिया जटिलता का सरलीकरण एवं ऑनलाइन करते हुए जन आधार पोर्टल में प्रार्थी की जन आधार प्रोफाइल से मेटा डाटा है जो आधार ऑनलाइन प्रमाणीकरण डाटा का उपयोग किया जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ कि यहाँ पर डिपार्टमेंट ने स्पष्ट लिखा है कि इन छात्रवृत्ति योजनाओं में कार्य प्रक्रिया के अधीन स्वीकृतियों एवं भुगतान प्रक्रिया में जटिलता का जो सरलीकरण है एवं ऑनलाइन करते हुए जन आधार पोर्टल से प्रार्थी की जन आधार प्रोफाइल से मेटा डाटा है वो आधारित ऑनलाइन प्रमाणीकरण का है जो उपयोग किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि आपके जो भी डॉक्यूमेंट हैं, आपकी जो भी डिटेल है वो दोस्तों आपकी जन आधार कार्ड से ली जाएगी ऑटोमेटिक। तो इसके लिए क्या करना है कि आपको सबसे पहले आप जब भी इस इन योजना में फॉर्म अप्लाई करें उससे पहले आप अपने जन आधार कार्ड में आपकी जो भी डिटेल है, एजुकेशनल डॉक्यूमेंट है, आपके फैमिली के डॉक्यूमेंट हैं, जो भी डिटेल है वो आपको दोस्तों जन आधार कार्ड में अपने नज़दीकी किसी भी ई मित्र जाकर पर है अपडेट करवानी है। ठीक है, उसके बाद ही दोस्तों आप है जो इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आगे पढ़ लेते हैं। वर्ष 2021-22 में निम्न योजनाओं में ऑनलाइन आवेदन के साथ मात्र निम्न दस्तावेजों को अपलोड किया जाना अनिवार्य है। यानी कि आपको फॉर्म भरते टाइम कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करना है वो यहाँ पर बता रखा है।
तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इन योजना में फॉर्म अप्लाई करने के लिए कौन से जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करना है। सबसे फर्स्ट में है दोस्तों आय प्रमाण पत्र, यानी कि आपका फैमिली का जो इनकम सर्टिफिकेट है वार्षिक, वो दोस्तों यहाँ पर छः माह से पुराना ना हो, ठीक है, यानी कि आपका छः महीने से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए, यानी कि छः महीने से पहले का है जो नया बना हुआ होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों आपका जो है प्रवेश शुल्क की रसीद जो नियमित अध्ययन के प्रमाणीकरण हेतु है, यानी कि आप रेगुलर पढ़ाई कर रहे हैं उसके लिए दोस्तों जिस भी साल के लिए, यानी कि 2021-22 के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो 2021-22 में आपने कौन से कॉलेज स्कूल में एडमिशन लिया हुआ है उसकी जो फीस रिसिप्ट है वो आपको दोस्तों अपलोड करनी होगी। चलिए आगे बात करते हैं। तीसरा यहाँ पर है दोस्तों अंक तालिका, यानी कि आपकी मार्कशीट, यानी कि जिस भी क्वालिफिकेशन मांगी गई है और वो मार्कशीट है जो आपको लगानी है। किस लिए? डिपार्टमेंट देखेगा कि न्यूनतम प्राप्तांक से उत्तीर्ण के प्रमाण हेतु, यानी कि आपने जो डिपार्टमेंट ने एलिजिबिलिटी रखी है साठ परसेंट की या सेवेंटी फाइव परसेंट की, वो आप वहाँ पर उस एलिजिबिलिटी को पूरा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, इसके लिए तो आपको सिर्फ फॉर्म भरते समय ये तीनों डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करना है। कौन कौन से? आपका आय प्रमाण पत्र हो गया, इनकम सर्टिफिकेट, आपका प्रवेश शुल्क हो गया, फीस रिसिप्ट और आपकी अंक तालिका यानी कि आपकी मार्कशीट होगी। ये तीनों डॉक्यूमेंट है जो आपको फॉर्म भरते समय अपलोड करना है। इसके अलावा दोस्तों आप बोलोगे कि बाकी डॉक्यूमेंट है, बाकी डिटेल है वो कहाँ से आएगी, तो जैसा मैंने आप लोगों को पहले बताया कि आपकी जो भी डिटेल है इन तीनों के अलावा वो दोस्तों आपकी सारी की सारी डिटेल है वो जन आधार कार्ड से ऑटोमेटिक ली जाएगी। तो मेरा आप सबसे निवेदन है कि अगर आप इन योजना में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप है जो अपने किसी भी नज़दीकी ई मित्र पर जाकर, अभी आपके पास दोस्तों पंद्रह से बीस दिन का समय है, लगभग पंद्रह फरवरी इसकी जो लास्ट डेट है, तो उससे पहले आप नज़दीकी ई मित्र पर जाकर है जो अपने जन आधार कार्ड में सभी डॉक्यूमेंट है वो है जो अपलोड कर दें, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका जन आधार कार्ड चार से पाँच दिन के अंदर है जो अपडेट हो जाएगा और उसके बाद है जो आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जिन स्टूडेंट ने मान लो अपना फॉर्म अप्लाई कर दिया है तो वो क्या करें, अपने किसी भी नज़दीकी ई मित्र पर जाएं और अपने जन आधार कार्ड को आज ही अपडेट कर दें। इससे क्या होगा कि बाद में है जो आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपका फॉर्म है वो रिजेक्ट नहीं होगा। तो दोस्तों ये थी आज की महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। इसके अलावा दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग या इन योजनाओं के रिगार्डिंग, तो आप मुझे जाकर इंस्टाग्राम पर जाकर फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों इंस्टाग्राम का जो लिंक है, आईडी है, वो चैनल के अबाउट में दिया हुआ है, जाकर आप फॉलो करके वहाँ पर मुझे डीएम कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.